यह क्या हो रहेला है यह हो रहेला है Ryzen का build This is our first Ryzen build on our channel and we will explain many things इसमें कुछ problems भी है क्योंकि नया architecture है AMD की तरफ से और क्या है वो problem और कैसे उने solve करें यह हम इस video में देखेंगे और हर उस बंदे को जो Ryzen build consider कर रहा है अपने PC में लगाने के लिए उससे ये वीडियो पूरा देखना चाहिए पूरा अच्छा ना लगे द्यार तो डिसलाइक कर देना यार चलिए गाइस बिल्ड की शुरुवात करें ये बिल्ड केपिबल है 60 हर्ट की गेमिंग 2K पे अल्टरा सेटिंग्स और वेरी हाई सेटिंग्स में करवाने के आप चाहें तो ट्रिपल मॉनिटर सेटप भी लगा सकते हैं जैसा कि हमने किया था पिछले 80 के बिल्ड वीडियो म बिल्कुल नया Ryzen R5 1600 6 कोड 12 थ्रेड वाला प्रोसेसर बेस एस की 3.2 बूस्ट एस की 3.6 GHz 65 वाट्स की TDB के साथ आता है और उसके साथ आता है एक बहुती कमाल का स्टॉक CPU कूलर जिसका नाम है रेत स्पायर ये करीमन 18,000 का है मदर बोर्ड में हमने चूस किया है गीगाव स्टॉकेट के साथ आता है ओव्वियसली B355 चिपसेट है M80X फोम फेक्टर का मदर बोर्ड है ये NVME M.2 है एक स्पेशल फीचर DDR4 है ओव्वियसली ये तो आप जानते ही और तो सभी DDR4 ने चीज़ें और इसमें खास चीज़ है वो है USB 3.1 Gen 2 ये करीवन साले 9,000 का है रेम म हार्ड डिस में हमने यूज़ कि है WD की के वियर ब्लूट वन टीवी 7200 आर्पीम पे चलने वाली हार्ड डिस दो साल की वारंटी के साथ आती है और पिछले 5000 सालों से इस हार्ड डिस को यूज़ करते हूँ और ये करीवन 3,000 की ही आती है केस में हमने चूज़ किया है बड 600W का PSU है सिंगल 12V रेल greater than 80% एवन दो मुझे इसमें PSU में कुछ बाते करनी है आपसे वो आप सुनियेगा वैसे तीन साल की वारंटी के साथ आता है 7,000 रोपय का गरीबन है क्राफिक कार्ड में हमने चूज़ किया है गैलेक्स की तरफ से जीफोर्स जीटी एक्स टैन सेविटी एक सॉक स्नाइपर ब्लैक आर्ट जीबी डीडियार फाइव तूफिटी सिक्स बिट सारे पोर्ट से डिस्प्लेइपोर्ट सबकुछ है उसमें करीवन 34,000 का ये की है डिसकेशन शुरू करने से पहले का इसमें बात कर दूंगे नया अर्किटेक्चर है राइजन की तरफ से थोड़े से फॉल्स है उनके सलूशन भी है चिंता की कोई बात नहीं है लेकिन आपकी एंड तक देखिएगा कि हम कैसे सॉल करते हैं कैसे हम उन प्रॉब्लम को अवाइड करते हैं कैसे कैसे गुड़ एडवाइस जो आपको फॉलो करनी चाहिए और बाकी की कहानी डिस्क्रिप्शन में भी होती है और अगर भविश्य में कोई और बाते हैं इनसे राइजन राइजन आर्किटेक्चर से जुड़ती जाएंगे तो वह भी मैं देखिएगा और दोबारा डिस्क्रिप्शन देखिएगा जब भी आप आगे बनाएंगर यह बिल्ड और मैं थैंक्स कहना चाहूंगो उन कमाल के लोगों का जो दूसरों की मदद करते हैं लिट्रली आप ही लोगों से कम्यूनिटी है और मैं स्पेशल थैंक्स कहना और बहुती बहुत सारे लोगों के रिप्लाइज दिए और थौटफुल रिप्लाइज दिए हैं कई लोगों से तो पूरे लंबे-लंबे कंवर्सेशन किये हैं बंदे ने तो पूरी कमिल्टी की तरफ से मैं नितिश खा ठैंक्स कहना चाहूंगा और मैं यह भी कहना और आप सबसे भी रिक्वेस्ट है अगर आपको छोटे-मोटे अंसर पता हो ना तो प्लीज दूसरों की help कर दीजेगा चोटी-चोटी बात होती है कि इसे कोई B250 पे अपना KB Lake वाला कोई build बना रहा है आपने उसे पता दिया कि भाई तू 2400 MHz वाली RAM लगा ले क्यों 2133 MHz दोनों की पैसे भी सेम है यार चोटी-छोटी एडवाइस होती है न तो आदमी का भला कर देती है और सौरी गाइस मैं शाउट आउट नहीं दे पा रहा हूं मैं इस वीडियो में क्योंकि मैं गया मैं गया कमेंट सेक्षेन में वह पिछली बिल्ड वीडियो क्यों शोला कहना चाहूंगा लोगों जोनों ने फेस्बुक पे सजेस्ट किया कि हमें बिल्ड वीडियो बनाना चाहिए राइजन का इंस्ट ऑफ डिस्कसिंग आर फाइव तो यह हम बिल्ड वीडियो इसलिए बना रहे हैं क्योंकि आप लोगों ने जो है सजेस्ट किया था लाइन अप में उनने डिफरेंट डिफरेंट बिल्ड से में आगे डिसकस करते रहेंगे ओवरॉल मैं यह कहना चाहूंगा कि चारो आर फाइब बहुत अलग हैं और उन सब की जगह हैं इन सीप्यू बहुत सारी मिस्ट्रीज हैं यह इंटल की तरह आसान नहीं है लेगिन बात चलिए ना जिसे मुझे चार इंटल के जो आर आई फाइब प्रोसेसर थे उन में सो दो ही अच्छे लगते थे सेवंटी फाइव अंडर्ड और सेवंटी सेवंटी सेवंडर्ड के और स्काइलिक की बात करो आप तो 6500 और 6600 के उसी तरह से मुझे दो प्रोसेसर्स काम करने में भी बहुत अच्छा कूलर है मलब स्टॉक कूलर की डेफिनेशन बदल दी और अब की बार आपको मिले हैं टू सिक्स कोर्स अपनी अपनी हर कोर की 512 लेवल 2 कैश है FX सिरीज की तरह नहीं जा बोले आते थे 8 कोर हैं इसके अंदर और होते थे 4 मॉडियूल खेर FX सिरीज की बात की क्यों कर रहे हो by the way DX12 अगर advantage लेगा more hardware का तो more hardware इसमें है 6 कोर 12 thread अब अगर 12 thread आपको किसी चीज में मदद कर सकते हैं वो है gaming और streaming इसा आप समझ रहे हो ना gaming में भी CPU की जरूरत है और streaming में भी जरूरत है और एक साथ आप उस पर करवा रहे हो तो उसमें obviously जादा core और जादा thread मदद कर दें और और बी CPU intensive जित्ते भी काम होते हैं encoding rendering उसमें समय चीता है 1600 और obviously बतानी कि मुझे जरूरत नहीं है 7500 से CPU intensive workloads में तो काम जादा दे गई है और अगर हम compare अब करी रहे ना मैंने 7500 का नाम ले लिया है तो आप इतना तो समझी जाओ कि अगर हमें 1600 को Intel के processes से compare करना होना तो मैं compare करूँगा 7500 से 7600 से अच्छा यह जो है non X CPU है लेकिन यह मैं आपसे पहले भी कह चुका हूँ कि non XO या XO XFR तो समय है और अगर XFR आप में से कोई नहीं जानता हो तो हमने horizon वाले जो है वीडियो में discuss किया है कि XFR क्या होता है इसलिए यहां दोबारा नहीं कर रहे लेकिन XFR जो है अगर 1600 X है उसके अंदर जो XFR है उससे आधा होगा इसमें 1600 में लेकिन होगा तो अच्छी बात है न जिन लोगो को मैं आप ओवर क्लॉकिंग नहीं करनी हो वो चाहते हैं कि अपने आप आप आटोमेटिकली ओवर क्लॉक हो जाए CPU हमें मेहनत ना करनी पड़े तो और चिंता ना करो आप XFR के बारे में हम और जार डेटेल में बात करते रहेंगे आगे के बिल्ड वीडियो में और अब तो यह आपको बताने की जरूरत ही नहीं है कि सारे जो राइजन के CPU हैं वो सारे ओवर क्लॉकेबल हैं और अगर गेमिंग बात करो ना आप 7500 की हमें बात करी तो गेमिंग में अगर 60 Hz पे आप गेमिंग की बात करते हो नो इन दोनों में अंतर बहुत कम है बहुत कम 60 Hz की बात कर रहा हूँ मैं लेकिन फिर भी एक बात की बात है कि जब 2.4 थ्रेट आपके पास अच्छे हैं एक्स्टा हैं और तो थोड़ा सा इंप्रूव कर है यहां मैं सब वनाते हैं जिस पर जीपी उपनी जो लिमिट से उस पर रीच करता है थोड़ा सा alpha ization हमारा क्योंकि हम तो अपना GPU जो है उसे टूके पर यूज कर रहे हैं 1070 जैसा पावरफुल क्राफिक कार्ड है तो भी क्या हुआ टूके पर यूज कर रहे है ना उसे तो उसकी दम निकल लई है लेकिन मैं एक बात और जोड़ता जाओं यहां पर कि आफटर सम गेम अपडेट्स 7500 के भी फिर्म टाइम्स अच्छे हो गए मैं आप यह बता दूँगा लेकिन अभी इससे मलब बात यह निकल के आती है कि अपडेट्स भी बहुत सारी चीज़ें चेंज कर देते हैं चाहे 7500 हो चाहे 1600 हो मैं सच्चाई की बाप पता हूँ आपक की जो गेमिंग की दुनिया है वो दो तरह के प्रोसेसर पर चल लगी है एक तो डूवल कोर्स हैं और दूसरे हैं क्वाड कोर्स और अभी हाल फिलहाल जो इको सिस्टम है उसमें जो है अपने 1600 जैसे राइजन वाले CPU अपना पूरा जलवा नहीं दिखा पा रहे हैं अब ए इक्जिस्ट करते हैं डोल कोड्स कूप धरले से करते हैं यार मला पेंटीम सारे लोग खरीते हैं आई थी खरीते हैं और मजॉर्टी खरीती है बहुत बड़ी लेकिन क्या है अब आप जरा मीडिया पे या इंटरनेट पे देखो तो हरको या आपको बात करता हूँ मिलेग 7600K के बारे में 7700K के बारे में लेकिन नॉर्मल मजॉलिटी वह वाले प्रोसेसर चूती भी नहीं है अभी महंगे रहे हैं यार वह कौन ओवर क्लॉक की बिल्ड बनाएगा वह इंटल वाले लेकिन या में एक और बात कहता चलू जरूरी नहीं है कि जो पिछले 5-10 साल से ह होता आया है तो वह आगे भी 5-10 साल तक होता रहेगा में आप जैसा कि आप जानता ही अभी तक तो हाइकउर क्लॉक के अधीा खिंस की जेग व्युक्त ओटाय।े है लेकिन जब तक हाई-को लॉक गलॉक जैसी चीजें इंपोर्टेंट्न हीङन है तो 7700 के जैसा CPU राज़ा रहेगा गेमिंग ऑर जो मैं बात कहरा हूँ नuç घ्र सेवरोल बात कर रहा हूँ अगर नहीं नहीं डान गेमिंग एपलीकेशन में बात करना चाहूँ तो थो सुक्सी हंड़ेज की की परफॉर्मेंस जो है वह बिल्ड। 1700 के पास आपी है बला आप समझे जो 1700 R7 8.16 थ्रेड वाला प्रोसेसर उसके काफी क्लोज आयाती है लेकिन वो जो पर्फॉर्मेंस को पास पहुंचाने वाली बात है 1700 तक वो स्टॉक कूलर पर थोड़ी सी पॉसिबल लई है लेकिन फिर यह मज़े की बात है जानने की कि आपको सीपीउ में इतनी काबलियत है कि 1700 अर्ष सेवें आर्ट कोर सोला थ्रेड की पर्फॉर्मेंस के काफी बरावर पहुंच सकता है और अगर आप इतनी बड़े सीडियस केंग हो अगर आपको इतनी परफॉमेंस वह 1700 के पास पहुंचानी है मैक्जिमम जूस निकालना है आपको अपने 1600 में तो अव्यस सी बात है कि आप 1600 एक्स जैसा प्रॉसेसर खड़ी दोगे और फिर बढ़िया सा आफ्टर मार्केट कूलर खड़ी दोगे अगर आप मुझे सो पूछो ना कि 1600 सीप्यू किसके लिए तो मैं आपको कहूंगा गेमिंग प्लस कंटेंट क्रियेशन अगर कोई करता है तो उसके लिए यह बिलकुली सुन्दर सुशील सीप्यू है या फिर कोई भी एप्लिकेशन जिनने जादा थ्रेट्स चाहिए होती हो ओवर ओल बात इतनी लंबी कहानी मैंने कह दी है ओवर ओल बात यह कि सीप्यू यह बहुत अच्छा है और अगर मैं सीरियसली बता हूँ आगे हम लोग डिसकस करते रहेंगे राइसन के बारे में ल क्या क्या चॉइसली मिलती है वह हम आगे डिसकस करते रहेंगे बहुत लंबा डिसकेशन है वह मदरबोर्ड में हम लोगों ने चूज किया है गीगावाइट जी ए बी थ्री फिफिटी एंडी एच्छ जो की बहुत ही फैंटेस्टिक मदरबोर्ड है थोड़ा महंगा है ल लेकिन यह स्पेशल क्यूं है यह मैं आपको अभी दिखाता हूँ और इसे रिकमेंट करने के ना एक स्पेशल रीजन है वह मैं आपको रीजन जो है वह रैम सेक्शन में बताऊंगा कि क्यू हमने यह मदरबोर्ड चूज किया है चलिए गाइस देखें इस मदरबोर्ड मे लेकिन आपको अपनी भी गाइड मिलेगी इसमें क्या-क्या खास बाते हैं वो धीमे धीमे हम डिसकस करें ले रहे हैं ठीक है यह तो आप जानते ही ओभी 350 चिपसेट वाला मदरबोर्ड है यह स्मार्ट फेन 5 यह जो है अप्लिकेशन सॉफ्टवेर्स हर मदरबोर्ड के सा आपको मिल गए तो फाइदा हो गया बागी चे टेंपरिचर सेंसर सेंसर कोने कोने पर आपको सेंसर मिलेंगे दूसरा यह हाइबरिट फैन पिन हेडर है मलब आप पीड़ू यह वाला फैन लगाओ या वोल्टेज मोड से रेगुलेट होने वाली स्पीड जो रेगुलेट पर फैन लगाओ यह सीप्यू पेन लगाओ यह सिस्टम लगाओ यह वाटर कूलिंग पैन लगाओ अगर कुछ भी हो पीड़ू एम कंट्रोल स्पीड वोल्टेज मोड से कंट्रोल ने वाली स्पीड वो दोनों को समाल लेगा और सौफ्ट्वेर तो आप जानते हैं यह सब के साथ ही उती है जमाद लें बहुत बढ़ी बहुत बढ़ी है और क्य När घृ मंतलब की चीज किया है तो वो थोड़ा सा मैनेज कर लेता ओवरॉल को मज़े की चीज क्या है Fast Onboard Storage with NVMe PCI Express Gen3 into 4 M.2 M.2 तो आप सब जानते हो Form Factor है छोटी C SSD होती है वो लग जाती है ओवरॉल ये जो slot आपको मिले गा इस पर M.2 वाला वो दोनों इंटरफेस पर चलने वाला है चाहो तो आप इसे NVMe वाली M.2 लगा लो या चाहो तो SATA इंटरफेस वाली M.2 लगा लो और अब ये बताने वाली बात तो है नहीं सब जानते है SATA 3 इंटरफेस जो है वो अपनी hard disk के लिए हम यूज करते है उसकी maximum capacity होती है 6 gigabit per second transfer करने की वैसे gigabit में तो कोई बात नहीं करता अगर byte में आप बात करो तो 500-550 megabytes per second की उसकी maximum capacity होती है जो कि हम SSD में देखते है जैसे आज अगर आप लगा रहे हो 750 EVO तो आप 550 megabytes per second की speed देखोगे maximum जो कि वो SATA इंटरफेस पर ही है पर second और यह एक खास चीज fast USB 3.1 Gen 2 solution जैसे कि आप इसमें भी आपको दिखाई दे राय ग्राफ में भी कि ज्यादातर motherboard में 3.1 Gen 1 तो है लेकिन हमारे motherboard में Gen 2 भी है और double speed Gen 1 से अब आपको बस यह देखना है कि जो डिवाइस आप जोड़ो इसमें USB वाला 3.1 वाला वो Gen 2 का होगर से पूरे फीचर उठाने हैं गीगाबाइट प्रेटेंटे डबल लॉकिंग ब्रेकेट जादा बड़ी बात नहीं है लेकिन फिर भी यह है कि PCI Express जो आपका slot है जैसा कि आप इसमें देख रहे हो उसको स्टील के साथ थोड़ा सा रेनफोर्स कर दिया गया है मदर बोर्ड में मतलब जैसे नहीं कई बार भारी कार्ड लगा तो तो उखड जाते हैं PCI Express वो ऐसा इसमें कुछ भी नहीं होगा जैसे कि आप देखी रहे हो डिजाइन में धंग से कस्ट दिया सिर्फ सोल्डर नहीं किया है उसे कस्ट दिया है अच्छा एंटी सल्फर डिजाइन विदाउट एंटी सल्फर एंटी सल्फर रेजिस्टर डिजाइन देखे छोटी-छोटी चीज़ें होती है यह बताता हुवा चल आ हूँ मैं चलिने में खराब होता मदरबॉड रेजिस्टर्स और ऐसे वो जाते हूं, तो आपकर खराब हो जाता है। पिसी क yaptम लगा दो जैसे कि इसमें लगा गया अन्टी सलफर रेजिस्टर्स ना होwide, वोर ओल इतनी जाधर केमिस्ट्री नहीं को पड़ा है तो यह overall motherboard की life बढ़ा देती है और सही में इस motherboard में high quality onboard audio design है अगर आप ज़्यादा interested नहीं हो कि आप अलग से कुछ interface लगाओ कि अच्छे audio के लिए तो आपका onboard audio design जो है onboard audio hardware जो है वो काफी अच्छा है इस motherboard पे यह देगा दूसरी चीज़ जैसे ही सलफर प्रोटेक्शन हो रहा था रेजिस्टर से वैसे यह भी यह glass fabric छोटी छोटी chemistry वाली लेवल पे जो longevity आपकी बढ़ा है motherboard की अच्छे motherboard में आती high temperature protection lower RDS on MOSFETS design basically क्या है MOSFETS क्या होते हैं transistor होते हैं उसमें से current निकलता है अब अगर आपका low RDS यानिकी low resistance वाला MOSFETS है तो बहुती basic सी बात है आप सबी जानते हो कि resistance कम होगा तो obviously current आराम से flow होगा उसकी वैसे गर्मी कम होगी उसकी वैसे efficiency बढ़ेगी क्योंकि power loss नहीं हो रहे है तो यह तो अच्छी बात है ना power loss नहीं हो रही है और दूसरी अच्छी बात है कि आपका जो है मदरबो ठंडा रहेगा MOSFETS आपके ठंडे रहेंगे refresh BIOS, easy smart friendly, gigabyte app center ठीक है बहुत अच्छे software है easy tune, system information viewer अब आप यह समद लो यह सब software हैं तो वो चिपका रहे हैं यह सब आपको मिलेंगे, मिलेंगे तो फायदा उठा ले ना आप उठा सको तो 3D, USB, Gigabyte, PTT, Dual Y ओ यह है तकडी चीज देवो hardware के level पे कोई कुछ देता है ना तो खुशी होती है software तो सभी चिपकाते हैं जैसे नहोंने मारतमाम चिपका दिये आपको अपने motherboard में dual BIOS मिलेगा जो अच्छे अच्छे मदरबोर्ट में नहीं होता अगर आपको जरूरत पड़े हो कई सालों तक हो सकता आपको जरूरत ही ना पड़े लेकि जिस दिन पड़ेगी तो आपको काम आएगा अगर आपका गलती से भी BIOS को कुछ हो जाता है नॉर्मल क्या होता मदरबोर्ट में अगर बाइवस को कुछ हो जाता है जैसे कि फॉर एक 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 जाम्पल ये भी है कि अगर आप अपनी BIOS अपडेट कर रहे हो कुछ गड़बल हो गई ठीक है BIOS अपडेट नहीं हो पाया तो वो गया मदरबोर्ट अब क्या होगा उसको आपको मेनुफेक्चरर पे भीजना पड़ेगा अब वो ही कर सकते हैं वो ही BIOS कर सकते हैं आपके हाथ से बात निकल चुकी है लेकिन जब आपके बाद डूल BIOS हो तो तो कोई पंगा ही नहीं है बैकप BIOS आप पे रखा हुआ हाडवेर लेवल पे आपके पास बैकप है और तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी बिलकुल भी लेकिन कोई भी सेनारियो बन सकता है कोई भी अगर गलती से BIOS को कुछ हो जाता है तो आपके पास ये बैकप है अच्छा लगता है कि हमारा जो है अंडर 10,000 के मदर बोर्ड में ऐसे हार्डवेर फीचर्स हैं जो कि 10,000 से ऊपर के कई बैजट वाले मदर बोर्ड में नहीं है हाई-डेफिनेशन डिजिटल ओड पॉड एच्डीम आई 4K मदर जबर दसी चिपकान आए हाँ ठीक है ठीक अच्छी वात है नेक्स जेन क्या है नेक्स जेनरेशन मल्टीमीडिया इंटरफेस एच्डीम आई एक्स प्लिक, गेम, कास्टर, ब्रोड कास्टर, कास्ट योग एनिटाइम, एनिवेर, ट्राइड, बागी सब तो आप समझी जाओ, बागी सब बखवास है हाडवेर की जतनी चीज़ें दी, जतनी मैं बता सकता तो वो मैंने आपको बता दी लेट्स मूँव ऑन टू एनदर हाडवेर, रैम में हमने चूज किये अपनी हाइपर एक्स, फ्यूरी ब्लेक, 8GB, 2133 मेगा हर्ट्स, बट आप पूछो कि क्यूं आई जी क्यूं, लोग जो है, वो 3666 मेगा हर्ट्स तक ओवर क्लॉक कर रहे हैं, अपने प्लेटफॉर्म्स और तुम 2133 सजेस कर रहे हो, क्यूं आई जी क्यूं, 2133 मेगा हर्ट्स वाली रैम किती पुरानी हो चुकी है, कम से कम सजेस कर नहीं है, तो कम से कम 2400 मेगा हर्ट्स वाली रैम सजेस कर देते हैं, जो कि सेम प्राइस पे आती है 2133 हर्ट्स की क्यूं आई जी क्यूं, रुक जाओ आप सबर बनाए रखो एक एक करके मैं जवाब दे रहा हूं ठंड बनाए रखो रुक जाओ रुक जाओ तेकि छोटी सी एक प्रॉब्लम है जो की राइजन बिल्डर्स फिलाल फेस कर रहे हैं पहली बात तो मैं आप एक एक करके जवाब तो यह के पहली हर कोई जो है वो नहीं जा रहा 36-66 MHz वाली RAM पे ओर ग्लॉक नहीं कर पा रहा मजॉर्टी जो है चाहें वो कोई सी भी RAM लगाए वो 29-33 MHz वाली अभी R5 पे ले पा रहे हैं चाहें कुछ भी कल लें वो कोई भी RAM लगा लें लेकिन फिलाल 29-33 MHz पे चल नहीं रहे हैं और अगर आप दू 30-33 MHz वाली RAM नहीं सी पीउ जो है फास्ट रैम का फायदा कब उठाता है वो तब उठाता है जब वो अपनी लिमिट्स पर पहुंच जाता यानि कि वो बिल्कुली 100% अगर यूसेज हो रही है उसकी तब वो सहारा लेता है हर उस चीज का जो उसकी मदद कर सकती है जिसमें इसे एक होती है फास्ट रैम तो हम तो ऐसा बनाती ही नहीं है जो CPU अपनी लिमिट्स पर पहुंचे अगर आप यह थोड़ा कंफ्यूस हो रहे हो ना यह मैं क्या बोला हूं के लिमिट्स पर पहुंचे CPU और क्या होती है बॉटल लेकिंग बगरा तो आप पिछला वीडियो खुछ देखो उसमें भैंण तरीके से भी ने डिसक्स किया है कि बटल लेकिंग शॉटल लेकिंग ते भाके सारे कॉंसे आपने क्लियो नहीं की कि प्या है हमने जो एक बहुती स्टॉंग डियू को बहुती स्टॉंग ग्राफिक कार्ड को कमपरेटिवली एक कमजोर CPU के सा 7500 जो अगी वास्तम में अगर देखा जाए तो भूत राकतवर CPU है और जैसा कि अब बाप इस टॉपिक पर आ जाते हैं जैसे कि मैं आपसे कह रहा हूं कि जब CPU अपनी चरमतम सीमाओं पर पहुंचने लगता है बॉटल लेक होने लगता है सिस्टम को बॉटल लेक करने लगता है तो साहरा उठाता है फास्ट्रेम का तो यह तो सच्चा था उसके इंटेल के लिए भी तो यह होता था यह दो हम करते थे इंटेल में पहले भी कह चुको हूं आपसे यह मैने आपसे कहा था 70 के बिल्ड वीडियो में अब आपको ओगे आयेगी वो सबसे बात है समुरी में आगाइस ऐसे थीक है लेकिन यह बताओ 2400 Mhz क्यों ने यूज्ट करी कीमते सेम है वो सब ठीक है जब है सेम कीमत पर है 2400 Mhz क्यों ने यूज्ट करी एक्चुली में न अब हम आये हैं सही problem पे जो problem है तो चोटी चोटी दिक्कते होती हैं जब नया architecture आता है जैसे की Ryzen है नया architecture है नया platform है थोड़ी से bugs होंगे थोड़ा time लगेगा उसे सही होने में लेकिन time के साथ साथ थोड़ा time जैसे बीतेगा वो सब solve हो जाएंगी problems लेकिन present में आपको थोड़ा सा साथ धान रहना पड़ेगा फिलहाल थोड़े से साथ धान हो जाओ आप कोई भी PC configuration जो है आप वो मत्राय मत करो क्यों कह रहा हूं मैं ये बात ये sky lake और kb lake नहीं है जो कि super mature platforms थे उन्हें बहुत time हो गया तो उनमें कोई bugs बचे ही नहीं थे उसे आप कैसे भी कुछ भी बना लो इसलिए हमने कुछ ज़्यादा आज तक उसकी stability में हमने कभी बात नहीं करी हमने सिर्फ यहीं discuss किया है कि व वाली RAM चूज करी है और 2400 MHz वाली RAM को अवाइड किया है क्योंकि छोटी छोटी दिक्कते राइजन अभी फेस कर रहा है क्या है वह दिक्कते यह हैं कि हर कोई RAM जो है अकर आप AM4 platform पे लगाते हो तो सारी RAM में नहीं चल रही है और अगर चल भी रही है तो वह अगर आपने इसे कोई RAM लगा भी ली हाई मेगा हर्ट्स वाली हाई स्पीड वाली हाई फ्रिक्वेंसी वाली तो जरूरी नहीं है वह हाई क्लॉक्स जो है अच्छी कर ले और कुछ बहुत ही अजीब चीज़ें हो रही है जैसे आपने कॉंबिनेशन बनाया के एक AM4 चिपसेट वाला मदरबोर्ड जो आपने पहले यूज किया था वही RAM जो आपने पहले यूज करी थी और आपने 1600 को चेंज करके 1700 लगा दिया तो कहो बिल चल जा है मलब यह अजीब बात है इसका कोई explanation नहीं है जब आर्की टेक्चर सेम है तो चल जाना चाहिए ना मलब जैसे आप ही हम फिलहाल यह ऐसी चीज़ा देखने को आ रही है जिसका कोई explanation नहीं है although मैं यहां यह कहता है जो इस तरह की abnormalities है वो बहुत ही कम है बहुत ही कम और कोई भी reason हो सकता है उनके होने का लेकिन हैं यह बात गौर्ट करने वाली है कि हैं और सीधी सीधी सी बात है नय आर्की टेक् एक होता है आप ण्यूल रॉष और सो 21 करे यह होना अपने मदरबोर्ड इलिए उसे अपने मदरबोर्ड अपने अपने मदरबोर्ड व्रांड व्राइडिए रेम कीक्रा को दूर्वाइड रैम थेम फ super種 के रहं नहीं है इस अब तो पूंचकर नहीं वह अब पूछ और उ जैसे कि आज के मदरबोर्ड के लिए जो पूरी लिस्ट है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखी है लेकिन आप अगर भी ये सेंब्ल बनाओ तो आप ये डारेक्ट जाके मैनुफेक्चरर की वेबसाइट से लीजेगा मलब गीगावाइट की मैनुफेक्चर से लीज तो अब आप पूछो के आई जी इस का मतलब ये है के हम अगर कोई और रहाते हैं तो वो काम नहीं करेगी दुबारा बहुत अच्छा कुशन पूछा आपने बड़ी गजब के कुशन पूछ रहे हैं आप क्या बात है जमन प्राश खा के आयो लगता है दुखो काम तो और भी करेंगी और हो सकता बिना दिक्कत के वो काम कर जाएं लेकिन एट प्रेजेंट वी हैफ टू वी शूर और मैं आपको बता हूँ इसको टैकल करने के लिए प्रॉब्लम को मेरे पास तीन सलूशन से मैं आपको एक्जेक्टी सलूशन ही बताता हूँ आप जैसा कि आज के बिल्ड वीडियो में हमने बताया है 2133 MHz वाली RAM खरीदो उसे ही लगाओ क्योंकि वो टेस्टेड है लिस्ट में भी प्रेजेंट है हमारे मदरबोर्ड की और अगर फिर भी कोई गड़बड़ी होती है तो आप अपने मदरबोर्ड के कस्टमर केर पे और उनसे कह सकते हो उ HyperX Fury Black हमने लिया वो भी खरीद लो या फिर Corsair Vengeance की 2400 MHz वाली RAM आती हो वो भी खरीद लो दोनों RAM में खरीद लो आप बिल्ड बनाओ 2400 MHz वाली RAM अपनी HyperX Fury Black के साथ चल जाए तो उसमे 2400 MHz वाली RAM के साथ टेस्ट करो लब RAM बदलना CD DVD बदलने के बराबर है यह तो आप भी जानते हो सबसे इजी काम है यह और फिर जब 2400 MHz वाली RAM चल जाए तो आप 2133 MHz वाली या तो वापिस कर दो और refund ले लो या फिर एक्सचेंज कर लो आप 2400 MHz वाली RAM से तो आप आपके बिल्ड में 16GB की RAM हो जाएगी जो की होना चाहिए 90,000 के बिल्ड में 16GB का ही बनना चाहिए अब यह यह बताने की जरूर तो है नहीं के RAM जो है कम से कम आप ऐसी जगह से खरीदना जहां आराम से refunds मिल जाए और जहां आराम से एक्सचेंज करना चाहों तो एक्सचेंज हो जाए और यह तो बताने वाली बात ही नहीं है आपको अपने सारे PC पार्ट से ऐसी जगहों से खरीदने चाहिए जहां को आराम से refunds और एक्सचेंज की सुधाय मेलने हैं अब जिसे कई बार क्या होता है Amazon से लोग कैबिनेट खरीदते है अब फोटो में तो बड़ा अच्छा सा लगता है वो बड़ा शाइनिंग सा लेड वेड लगी हूई है बड़ी चमक म लगाई थी मैंने उसे देख लिया के वो चमकी फोटो नहीं है तो मैंने वापिस कर दिया और दूसरा केस मंगा लिया तो यह freedom आपके पास होनी चाहिए और सीधी सी बात है जहां से आप खरीद रहे हो offline या online आपको जो है खरीदने के बाद जो है after sales service मिलनी चाहिए और वो तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए जहां से प्यार से service मिले ऐसी जगह से लें आप अचा एक और चीज होती है कई क्या होता है यह जो जहां से भी आप खरीदो online offline यह लोग क्या करते हैं बेचने के बाद कहते हैं अगर दिक्कत हो तो अपने manufacturer से बात करो जैसे motherboard में अगर को से दियें तो मैं profit करवाया है don't shy away from giving services लेकिन चलो वो तो आप पर डिबेंड करता आप कहां से खरीगते हो और कैसे खरीगते हो अल्दो लंबी कहानी यह है इतनी लंबी कहानी जो पूरी राम का था मैंने सुनाई आपको वो यह है कि यह जो problem problem की बात कर रहा हूं नो मैं आ कुछन से एक य दो % लोग के साथ हो रही यह बाकि मस्त बना रहे है कोई दिक्त ही नहीं है जैसे हमने आच तक अभी बात नहीं करí दिक्कतों की वैसे इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है ये एक दो पर संच्ट लोग के लिए है उन्हें दिक्कत ना हो बस इसलिए Gaiarяти वाल लेकिन अगर आप ये आज का बिल्ड बना रहे हो मस्त बना हो आप और फ्यूचर में जैसे ही स्टेबल हो जाएगा प्लेटफॉर्म तो आराम से जी स्किल की ट्राइडेंट्स खरीदना लेकिन अब आपको दिमाग में आप में से कुछ लोग थोड़ा सा घबरा गए होंगे दिक्कतों की बात कर रहे ना हम तो आप घबरा ठूटी जाती है अब आप मेंसे कई लोग कहेंगे भाई इत्ता पंगा यार इत्ता रहे में पे इत्ता लंबा डिस्कुशन हुआ भी इत्ता पंगा नहीं लेना हमें देखो एक बात है नया अर्किट्र होता है थोड़ी दिक्कतों होती है यह बहुत ही पॉमन चीज है और यह जरूरी थोड़े ना है आपके साथ हो यह तो दिक्कत जो मैंने आपने डिस्कस करी है वो और श्योर होने के लिए करी है बस और आप जो इस वीडियो में दिये ग ऑर चौराही पे बीच खड़ोगे चला आप चादी बीड़ के चाहाते जपते हो राइजन बिड़्ट है मेरा अर्ली अडॉप टर हुमने नया अर्ट्र Argentine का इसीपी ओ से दुन्सों तो केवी लेख था मैं नए अर्किट्रेय अगर बड़े शहरों में नहीं रहते हो और कई शॉप बालों तो पता भी नहीं होगा के राइजन कुछ होता है कुछ एक्जिस्ट करता है सोचो वो आपके बिल्ट में होगा चलि आगे बढ़े बहुत देर सरेंपी डिस्क्रिशन करेता है हाट डिस्क में देव हाट डिस्क में बात ही नहींगा बात हीनी आगे बढ़े जाओ केस में हमने चूज किया है सुन्दर सुशील कॉर्सेर कारवाइड स्पेक अलफा वन अफ दो मुस्ट ब्यूटिफुल युनीक कैबिनेट एंगुलर डिजाइन के साथ आता है और यह 2016 एडिशन है बिलकुल ब्रेंड न्यू कॉर्सेर स्पेक सिरीज के बारे में तो आप जानते है यह हो कितनी कमाल की सिरीज है और यह बहुत हट के केस है बहुत हट के अपने अंगुलर डिजाइन के साथ ना थोड़ा मॉडर्न वाली फीलिंग देता है आपको और फ्रंट तो इसका सबसे जादा कमाल का है जो बिलकुल अलग इसे कर देता ना फ्रंट है वो इसका फ्रंट और बेसिकली टॉप इसमें थ्री फैंस मिलेंगे आपको तीन पंखे है दो में लेड है एक में नहीं है और भई महंगा केस है तो आपको और भी अच्छी चीजें मिल जाती है जैसे टूलेस ड्राइब बेस हैंस में फोर बोथ HDD एंड SSD अल अगर ये केस ये कैबिनेट आपकी टेबल पर रखा हुआ है तो हो नहीं सकता लोग पूछे ना आप से के भई क्या है इस PC के अंदर इस अ कनवर्सेशन स्टार्टर लिकिन मैं यहां पर एक और बात कहता चलू जैसे कि मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है अंगुलर डिजाइन है मॉर्डन है गेमिंग वाला टाइप का है कई लोगों को नहीं अच्छा लगता यह कई लोग प्रिफर करते हैं वो जो सिंपल स्टेट डिजाइन होता है जैसे स्पैक वन वगएरा जैसे है न वो केसिस आपने देखे हैं लोग को वैसे सीधे साधे केसिस पसंद होते है लिग मुझे बहुत अच्छा लगा लिए ओवराल पस्पेक्टिव की बात है PSU में हमने चूज किया है Corsair CX600 तीन साल की वारंटी वाला नाम से ही पता चलना है आपको कि 600W का PSU है यह हमने VS Series क्यों Change कर दी आज हमने CX Series का क्यों PSU यूज किया है यह मैं आपको discussion थोड़ा भी टाल लाओ VS Series को हम दुबारा discuss करेंगे detail में फिर दुबारा किसी और build वीडियो में जब हम इसे दुबारा कभी use करेंगे आज हम discuss करने थोड़ा सा CX600 के बारे में जो कि एक awesome PSU है और एक बात यह हमने आज थोड़ा change इसलिए भी करिए series के आपको थोड़ा सा बहतर PSU मिलना चाहिए अगर आप थोड़ी भी overclocking में interested हो और थोड़ी क्यों हो फिर तो अच्छी overclocking में interested हो ना serious overclocking करो ना जब build support करता है आप तक आप जानी गए होगा आपका build support करता है overclocking B350 chipset में ये features हैं कि आप CPU अपना overclock कर सकते हो तो उसके लिए आपको थोड़ी सी अच्छी quality का PSU लगाना चाहिए और power की अगर बात करें तो 600W is more than enough लेकिन एक big butt के बारे में बात करना चाहूँगा मैं कि अगर आप Amazon पे जाओगे तो आपको चार देखने को मिलेंगी CX600 इसमें सो कौन सी लेनी है और इनमें अंतर क्या है इन चारों में सब का नाम है 600 CX600 देखिए गाईज इनमें से एक है version 1 जो सब की सब पुरानी है एक है version 2 जो उसके बाद आई थी और तीसरी है version 3 जो latest है जो कि actually मैं bronze certified है है या तो सारी 80 plus efficiency के मामले में सारी 80 plus है लेकिन इनमें से सिर्फ एक CX600 bronze certified है वो available नहीं है Amazon पे फिर क्या बचता है फिर बचता है हमारे पास चौथा option ये जो 600 है CX600 है ये semi modular PSU है अगर कोई नहीं जानता हो modular non modular semi modular फोड़ा साब आपको यहाँ बता वूगा चलू के modular मौड़लर होती है जिसमें से सारे तार निकल जाते है semi modular होती है जिसमें से 酷व ऍख़चा निकल जाते है और non modular होती है जिसमें से कोई तार निकलता जैसे के अपनी VS Series होती ती ठीकिन सब के और ना मेरा इतना Bronze Certified में इंट्रेस्ट है तो आप वह वर्जन 2 ले सकते हुआ आप स्ट्रोंगली सजेस्ट के आप वह सेमी मॉडुलर ले ले लो बिल्ड के हिसाब से भी अच्छी है और Bronze Certified है और ले टेस्ट वर्जन है बाइदावे चारो इन चारो PSU के लिंक जो है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिये हैं अगर आप इन चारों को देखना चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन में आके देख सकते हो GPU में हमने चूस किया Galaxy 1070 XOX Sniper 8GB और आप इस card को जो है overclock कर सकते हैं क्योंकि overclockable build है आपका extra performance के लिए और जब overclock करेंगे तो कई कुछ महंगे cards के performance के बराबर आप पहुचा सकते हैं से और अगर आप चाहें तो इस build में आप भारी से भारी card लगा सकते हैं क्यों कह रहा हूं मैं ये बात क्योंकि motherboard वाले section में मैंने आपको बताया था कि जो PCI Express slot है इन motherboards पे वो अच्छी तना से मजबूती से जो है फिक्स किया गया रिन्फोर्स किया गया है तो अगर आप जैसे चूज करते हो ना जैसे हमने पिछले बिल्ड वीडियो में चूज किया था कर रहा वाला हम डिसकास कर चुके हैं पिछले बिल्ड में इसके यहां नहीं कर रहे और जिस जोटेक कार्ड के बारे में मैं कह रहा हूँ ना पिछले बिल्ड में वह भी description में आपको लिक मिल जाएगा माइक्रो एलेक्ट्रोनिक्स में कई जगह पर सैमसंग का हाथ है मलब आप चाहें ब्रांड कोई भी खरीदे रहे हो किसी और चीज़ की लेकिन हो सकता है उसके नीचे सैमसंग हो जैसे कई रैम्स हैं जो मार्केट में हैं उसमें सैमसंग की चिप्स लगी हूई है जैसे नि कोई भी हो आपका कोई भी तैमसंग की रैम्स है लेकिन यह आच्छी क्यों है डीक वाते में यह बात करेंगे बाहइं में long endurance है, market में बहुत लंबे time से है, चुकि यह लोग इसे बहुत time से देख रहे हैं, good controllers हैं इसके अंदर, और बाकी मैं आपको बताऊं, वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, थिर कभी बात करेंगे इसके बारे में, चलिए guys, build तो हो गया complete, अब थोड़ी सी गपे हो जाएं, खास कर उन लोग के लिए जो belong करते हैं, indiangamers.club जो इतनी दूर तक आते हैं वीडियो में, तो वो deserve करते हैं एक answer answer किस question का पूछ रहे हैं question यह है, question यह है कि मैं इतना कम क्यों upload करता हूँ, तो guys, simple answer देना हो मैं आपको बताऊं कि थोड़ा तो time की गमी है दूसरा reason यह है, कि यह channel अतना fruitful नहीं है, मैं आप समझ सकते हो ना कि जो लोग हैं, वो phones में जादा interested है, भीड है, phone में interested जो लोग हैं, उनके लिए तो भर-भर के, PC में लोग इतने interested नहीं है, और मैं बहुत अच्छी दा समझ सकता हूँ, भी महेंगा शौक है, यार बहुत जादा महेंगा शौक है, और सच पूछो ना, आपके channel को आगे कैसे बढ़ाएं और channel पर कैसे, कैसे हम manage करें channel को, तो इसके answer सभी बता हूँ, मेरे पास भी नहीं है, काश होते, लेकिन फिलाल है नहीं, although आप चिंता मत करो, मैं ट्राइ करता रहूँगा, कुछ ना कुछ तो डूंड़ूँगा, लेकिन आप से भी help मांग रहा हूँ, कि आपके पास suggestions हो, तो please suggestions दीजिएगा Facebook पे, आपको एक post मिलेग है, वो आपको description में मिल जाएगा, चालो या, बहुत serious serious बाते हो, मैं आपको एक अच्छी बाह बताओ, मैं आपको खुशकवरी दूँगा जल्दी, बढ़िया, दिल खुश हो जाएगा आपका, patience बनाए रखो, ठंड बनाए रखो, रुख जाओ, रुख जाओ, दूँगा टाइम आने पर दूँगा, also I will like to say thanks to Saif and AJ, अच्छा लगता है, आप लोग इस channel की परवा करते हैं, and that's a very big thing, feels good too, और अगर आपको कुछ comment करना हो, कुछ suggestions हो, आपके कुछ queries हो, तो आप जानते हो कहां लिखनी है, वो आपको comment section में लिखनी है, नीचे जाके, और वो comments आप पढ़ना इस video के, तो आपको हो सकता है, कई knowledge मिलें, हो सकता है, कुछ miss कर रहे हो, किसी ने नीचे लिखी हो, और अगर आप पढ़ने जाई रहे हो comment, तो किसी की अगर help कर सको, आप तो कर देना, please, और नीचे आप जाओगे ना, तो कई लोग के आपको questions and answers मिलेंगे, हो सकत तो नीचे तक जाना, अगर आपको कुछ discussions देखने हैं, तो चलो guys, मैं चलू यार, जाने दो यार, क्या यतने लंबे लंबे वीडियो देखते रहते हो, आप जाओ कोई और वीडियो देखो जाके YouTube पे है, अब मैं में लूँगा आपको अगले build वीडियो में, तब तक के ये टाटा, और अगर आप same build बना रहे हो, तो link description में है, चली guys,